सो व्हाट is up guys, कैसे हैं आप सभी लोग। तो भाई आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं 2023 tata harrier facelift के बेस वेरिएंट के बारे में। तो भाई बेस वेरिएंट हमारे पास आ चुका है tata harrier का। बताने वाला हूँ कौन कौन सी चीज़ें इस गाड़ी में होने वाली हैं और भाई क्या क्या चीज़ें इस गाड़ी में नहीं देखने के लिए मिलेंगी। सबसे पहले बात करते हैं इसके एक्सटीरियर में, तो फ्रंट से ऑलमोस्ट सेम ही देखने के लिए मिल जाती है ये गाड़ी। साथ ही साथ एलईडी डीआरएल्स भी प्रोवाइड किए गए हैं, लेकिन इस गाड़ी में हमें वेलकम फीचर्स प्रोवाइड नहीं किए जाएंगे। बढ़ते हैं साइड की तरफ, तो साइड में हमें नॉर्मल अलॉय व्हील्स देखने के लिए मिलते हैं। जो नए वाले अलॉय व्हील्स हैं वो अब हमें बेस वेरिएंट जो स्मार्ट वेरिएंट है उसमें देखने के लिए नहीं मिलने वाले हैं। बढ़ते हैं पीछे और देखते हैं भाई पीछे इसमें क्या क्या चीजें मिसिंग देखने के लिए मिलती हैं। सबसे पहले तो इसमें हमें सेम ही रियर देखने के लिए मिलता है, जहां पे हमें normal LED tail lights connecting वाली देखने के लिए मिलती है, लेकिन इसमें भी वेलकम फीचर प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। अगर आप लोग बम्पर देख रहे होगे तो बम्पर यहाँ पे थोड़ा सा चेंज हमें देखने के लिए मिलता है। टॉप एंड वेरिएंट्स में हमें बम्पर थोड़ा सा डिफरेंट देखने के लिए मिलता है। बाकी की सारी चीजें हमें इस गाड़ी में ऑलमोस्ट सेम ही देखने के लिए मिलती है। बढ़ते हैं अंदर और देखते हैं अंदर क्या क्या चेंज है। अंदर इस गाड़ी में ऑलमोस्ट कुछ भी देखने के लिए नहीं मिलता है। इसमें हमें इंफोटेनमेंट सिस्टम प्रोवाइड नहीं किया गया है, लेकिन इसमें हमें नॉर्मल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर प्रोवाइड किया जाएगा जो कि डिजिटल नहीं होने वाला है। बात करते हैं एसी कंट्रोल्स की, तो एसी कंट्रोल्स हमें टच बेस्ड देखने के लिए मिलेंगे और भाई जो गियर नॉब होने वाला है वो भी हमें नॉर्मल सा गियर नॉब देखने के लिए मिलेगा। अगर मैं इंटीरियर की बात करता हूं तो इंटीरियर भी यहाँ पे काफी ज्यादा सिंपल हमें देखने के लिए मिलेगा। ब्लैक कलर का इंटीरियर दिया हुआ है। वहीं टॉप एंड वेरिएंट्स में हमें कलर बेस्ड इंटीरियर देखने के लिए मिलेगा। जैसा कलर आप परचेज करोगे वैसी गाड़ी हमें अंदर से देखने के लिए मिलेगी, बट बेस मॉडल में हमें ऐसा कुछ भी देखने के लिए नहीं मिलेगा। इंजन ऑप्शन की बात करता हूं तो दो लीटर का डीजल इंजन प्रोवाइड किया जाएगा। सेम वही होने वाला है जो हमें पहले harrier में प्रोवाइड किया जाता था। तो यार आप लोग नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको ये बेस वेरिएंट कैसा लगा। प्राइसेस की बात करते हैं तो यार इस बेस वेरिएंट की प्राइसेस जो है वो थोड़ी सी इंक्रीज हमें देखने के लिए मिलेंगी पुराने वाले harrier के बेस वेरिएंट से, क्योंकि इसमें काफी ज्यादा फीचर्स को ऐड किया हुआ है, जैसे कि illuminating Tata logo steering wheel में four spoke steering wheel provide किया गया और बहुत सारे फीचर्स को यहाँ पे ऐड किया है। तो यार आप लोग नीचे कमेंट करके बताओ कि ये बेस वेरिएंट आपको लगा तो लगा कैसे, या टॉप एंड वेरिएंट का ही लेने का सोच रहे हो। तो चलो यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही और मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में।